Good morning students, today we are discussing about days of the week. आज हम डिस्कस करेंगे कि डेज़ ऑफ the week यानी एक हफ्ते में कितने दिन होते हैं और कौन कौन से डे होते हैं। जैसे कि वीक में वीक ऑफ the day आपने अच्छे से पढ़े हैं कौन कौन से होते हैं। First day of the week होता है संडे, उसके बाद Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. इस तरीके से वन वीक में सेवन डेज़ होते हैं। फर्स्ट डे कौन सा होता है? Sunday. Second day Monday, third day Tuesday, fourth day Wednesday, fifth day Thursday, sixth day Friday and last seventh day Saturday होता है। अब उसी के बेस पर हम यहाँ कुछ क्या करेंगे, एक्सरसाइज हमारे यहाँ दी हुई है वो फिल करेंगे। जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है what is the day today, आज का डे कौन सा है। तो आज कौन सा डे है, कोई बता सकता है आज कौन सा डे है? कौन सा डे है आज? फ्राइडे। कौन सा डे है? फ्राइडे। तो आप यहाँ क्या फिल करोगे? F R I D A Y, Friday. ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है on which day you put on white uniform. आप सब स्कूल जाते हैं, ठीक है, स्कूल जाते हैं तो आपके पास दो यूनिफॉर्म होती है, एक तो वाइट यूनिफॉर्म होती है और एक दूसरी कोई से भी कलर की, जैसे अपने स्कूल की तो नेवी ब्लू कलर की है। तो आपको ये बताना है कि आप जो वाइट यूनिफॉर्म है वो कौन से डे पर पहन के जाते हैं। मंडे को पहन के जाते हैं, ट्यूसडे को जाते हैं, थर्सडे को जाते हैं, वेनसडे को जाते हैं या सैटरडे को जाते हैं। तो आप सबको अच्छे से पता है कि हम वाइट यूनिफॉर्म कौन से डे पहनते हैं, वेडनेसडे। कौन से डे? वेडनेसडे। वेडनेसडे की स्पेलिंग होती है W E D N E S D A Y, Wednesday. और सेकंड कब पहन के जाते हैं? सैटरडे को। सैटरडे की स्पेलिंग क्या होती है? S A T U R D A Y, Saturday. तो इस तरीके से हम स्कूल जब जाते हैं तो two days Wednesday and Saturday को क्या पहन के जाते हैं? वाइट यूनिफॉर्म पहन के जाते हैं। अब हमारे पास थर्ड क्वेश्चन है which days come comes after, यानी कि ट्यूसडे के बाद कौन सा डे आता है। तो हम पढ़ेंगे सबसे पहले संडे, फिर मंडे, फिर ट्यूसडे, और ट्यूसडे के बाद कौन सा डे आता है? वेडनेसडे। कौन सा डे? वेडनेसडे। तो मैं क्या लिख दूँ यहाँ? वेडनेसडे लिख दूँ। स्पेलिंग होती है W E D N E S D A Y, Wednesday. उसके बाद है संडे। संडे के बाद कौन सा डे आता है? तो आप फिर आप बोल के देख सकते हैं संडे, मंडे। संडे के बाद कौन सा डे आ रहा है? मंडे। तो मंडे की स्पेलिंग लिख दूँ M O N D A Y Monday. उसके बाद बोल रहा है फ्राइडे। फ्राइडे के बाद कौन सा डे आता है बता सकता है? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. तो फ्राइडे के बाद कौन सा डे आया? सैटरडे। सैटरडे की स्पेलिंग लिखूँ S A T U R D A Y Saturday. Friday के बाद कौन सा डे आता है? सैटरडे। उसके बाद है वेनसडे। वेनसडे के बाद कौन सा डे आता है? वही फिर हम दोबारा से बोल के देंगे, Monday, sorry Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday और वेनसडे के बाद थर्सडे। तो थर्सडे की स्पेलिंग लिखूँ मैं T H U R S D A Y Thursday. Next question है which day comes before Tuesday. Tuesday से पहले कौन सा दिन आता है? तो ट्यूसडे से पहले कौन सा आता है? मंडे। कौन सा आता है? मंडे। मंडे की स्पेलिंग लिख दो M O N D A Y Monday. Next है which day comes before Saturday. Saturday से पहले कौन सा डे आता है? फ्राइडे। कौन सा डे आता है? Friday. F R I D A Y. कौन सा डे आता है? Friday. Name the days of the week. Days of the week, सारे के सारे डेज कौन कौन से होते हैं उनके नेम लिखने हैं। आप लिखोगे फर्स्ट आता है संडे। संडे की spelling S U N D A Y Sunday. Next होता है मंडे। मंडे की spelling M O N D A Y Monday. उसके बाद होता है ट्यूसडे। ट्यूसडे की spelling T U E S D A Y Tuesday. Tuesday के बाद आता है वेनसडे। वेनसडे की spelling W E D N E S D A Y Wednesday. उसके बाद आता है Thursday, T H U R S D A Y Thursday. फिर आता है Friday, F R I D A Y Friday. फिर होता है Saturday, S A T U R D A Y Saturday. इस तरीके से सेवन डेज होते हैं, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Which is the first day of the week. Week में सबसे पहला दिन कौन सा होता है? संडे। हमने अभी लिखा है कौन सा डे होता है? Sunday. S U N D A Y.
फिर कह रहा है इफ़ टुडे इज़ फ्राइडे, अगर आज फ्राइडे है तो then what day it will be tomorrow. तो कल कौन सा डे होगा? आज फ्राइडे है तो कल कौन सा होगा? बता सकता है कोई? कौन सा होगा? सैटरडे। वेरी गुड। कौन सा होगा? सैटरडे। सैटरडे क्या होगी spelling? S A T U R D A Y, Saturday. इस तरीके से आपको अपनी बुक में ये फिल करने हैं। कौन सा पेज नंबर है बुक में? Page number 127 and page number 128। सबसे पहले आपको अपनी बुक फिल करनी है और बुक फिल करने के बाद आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक में भी इन सबको करना है। Thank you, be safe, have a nice day.